तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा ढूंडता है तू किसका साहारा साहित्य अकेड़बी ना आ वेब लिंक सेमिनार मा हूं पदराई वचरा जाने सव मित्रों ने मारा नमस्कार पाठ हूं तुशार भाई अने पार्थ महा बहु भरत जूशी ने पन मारा प्रणाम कृष्णा जी मैं आपको भी वंदन करता हूं और आपने जैसे इजन दिया है मैं अपनी बात आपके सामने रख रहा हूं विशाई एवो छे महामारी साहित्य और जीवन मुल्यों आ त्रण शब्दों नी पिशिस्त चानावत बनने मारा सहयोगियों एक करी छे हूँ जरा जुदी रिते मारी वातने मुख्वानों प्रयास करीस। हूँ एवो मानू छूँ के महामारी ए स्रुष्टीना आयोजन नो एक भाग छे। आ स्रुष्टीनों हजू आयोजन ठाई रहे हूँ छे। एमा फेरफारों करवा पड़े छे। आने ए फेरफारोंना भागल रूपे आ महामारी ए उर्जानों एक मुट्टो प्रवा आपनी तरफ भयओ छे। अथ्वा तो एम पर्भाभ छे ए legislatus ऐसा मध्वाक्रूम करण्यद प्रवा है Nicholas जोई रहे हो छूंके आपड़ी पासे बे विकल्प ओ छे, evil to good और good to better आपने शुख करऊचे, आपने सारप तरफ प्रयाण करऊचे के सारप माती वधू सारप तरफ प्रयाण करऊचे, एनों आपने मन्ती अभ्यास कर वाला किये, वीचार वाला किये, एमनों आ एक सुंदर मजानों टक अपनने सुरुष्टी आपी छे अस्तित्तु आपी छे अने ए टक नो लाब आपने लोको उठाविये तो हूं मानू छूं क्या महामारी इब्लेसिंग्स इन डिस्काइस छे एटले हूं तो स्वागत करूँ छूं कुद्रत ना एक आयोजननू के जे आयोजनने आधारे आपने सव थोड़ू विचार था थाया छिये आपने सव एवू गढ़वा लागया छिये काण के आपने सव मृत्यूने नजिक ती जोई लिदू छे कोई नजिक नानू के कोई सगान थी एनू अथवा तो रोज सवारे मृत्यूना काई नवा नवा समाचार वाचिये जीये तो हवेनू जीवन केम घडवू एना माटे ना हवेना जीवन मुल्यो केम घडवा एना माटे नो एक सुन्दर पाठ आपने सुरूष्टिये शिख अपने वातू पराविये साहित्य श्मूँ छे अन्या माहमारी न संदर्भमाज साहित्य श्मूँ छे एनो आपने विचार करिये आपने जो साहित्य अंगे नी वात करिये तो मने एवु लागे छे के अत्यारनी आपनी जे चर्चा छे अथो आपनो जे संवाज छे जे आपने ओनलाइं घरे बेसी ने विश्वसु जी आपनी वात पोंचाड़ी रहा छी ये ए हकिकत मा भागवत ए संस्कुरुत नू एक मधूर ने आखर शक्का दिया छे एनी भाषा थोड़ी अगरी छे पाण माधूर्य मा तेनी बराबरी करी शके एवु कोई न थी एमा कैऊं छे ए हुँ या ठाकूं सवागविसर्गो जनताध विप्लवह बधी जनताना पापने धोईशकनारो वागविसर्गज भगवानने प्रियताई छे अने एज सर्वत्तम काविय छे अने एग वागविसर्गज साहित्य केवड़ावाने लायक छे एटले एम कैवाई के आपने जाने अजाने अत्यारे जे वाग विसर्ग करवा भेगा थाया छे ए आपने एक साहित्यनू सर्जन करी रहा छे अथवा तो सर्जायला साहित्यनी आपने सेवा करी रहा छे यह मैं कहिवाई शे के साहित्यकार मां विश्व व्यापक वृत्ति हो वीजूए जने विश्वानु भूती थाई हसे जने सर्वभूत रुदै हसे जना मनमां संकुचित्ता नहीं होई एज साहित्यकार थशे आ साहित्यकार नी व्याख्यानों अर्थ एओ छे के जारे कुद्रत अस्थीरता तरफ महामारी तरफ समग्र विश्वने दोरी रही होई त्यारे जेने अंदर स्फूर्णा थाई छे अने कहिंक सर्जन करवानी चेस्टा जे करे छे एसाच्चो साहित्यकार छे करन के भूति करी रहे होई छे गुलिशारे संदर मजानी वात करी छे जब कोई सामन्य मानव अपनी वेदना समुवेदना को कह नहीं सकता तो वो रोने लगता है नाचने लगता है अभिव्यक्त होने लगता है उनको देखकर जो रुजूर्दय कुछ लिखता है तो वह साहित्य बन जाता है एटले अत्यारना आ महामारी ना काल मा जे रुजुर दे ये कशुक पन लख्यूं एसाहित्य बन्यूं एवु मनवाने कारण न थी के आ महामारी पछीज कशुक लखायू छे बाई भरत जोशी ए अगाव चर्चा करी छे के गां पसंद करीश के आपड़ा एक सूफी कक्षाना गुजराती एवा भगत जैने पुज्यश्री मोटाना नामे आपने उलख्ये चीए एमने ओग्णी सो एक्तालीसनी वर्ड वोर पछी जे वात लखी ए आजे पन ता दुरुष्य थाई रही चे एमने कईू के आपड़ा दे आपने जाग्रुत थावानू छे समाजे जाग्रुत थावानू छे औने संग्राम माती मानसनी मर्दान गी प्रगटे एवा प्रयासो करवाना छे पुझे मोटा तो इम केछे के संग्राम मातीज हम्मे सां तमारी शक्ती प्रगट्ती होई जे ए उधारन आपे जे के आख्षी गिता संग्राम ना मेदानू पर इटला माटे कावा मावी के एक उधारन छे के तमे संगर्ष मा हो छो त्यारे जे तमे सर्जन प्राप्त करो पुज्य मोटा बोव मोटा दार्शनी खाता, आने एमने पोटानी अंदर उगेली वाणी ने शब्द दे आपयो, आने एमा थी आवाद कई. मारी पासे एक सुंदर मजानी अंग्रे जिव्याख्या छे, साहित्या नी. The word साहित्या can be interpreted in another way as well सा लस हीता, हीते न साह, that which co-exists with हीता or welfare is साहित्या. Where there is no inner spirit of welfare, we cannot use the term साहित्या. मने एक पोस्ट कार्ड मलेलूं, और एनी अंदर एक सुंदर रचना एमने पोतानी मोकलेली, एहुन रजू करूं. आपनु दूख एटले एक ओरडो, जेमा ओत्प्रोत थाई दिवालोंने वढगी वढगी, आपनी फुट पट्टी थी, एने माप्या करता आपने. ने सुक एटले एज और ना नी बहार पग देता, भुलाई गये ला, एना बधाज मेजर्मेंट्स औने बधाज डाइमेंशन्स. पन्ना नायक नुँ आपोस्टकार छे, पन्ना नायक नी हरचना छे, और आजे आमने एतला माटे टाकवानी इच्छा थाई छे, कि आपने दूख नी व्याक्षे एतले शूँचे, आपने सव लोगडाउन माँ एक घर माँ बेसी गया छे, एक रूम माँ बेसी गया छे, अने त्यारे एवात आपने साची लागे छे, कि सूँचे आपनों दुख तो केक और रो, पड़े माँ आपने उद्प्रोत थे गया छे, दीवालों ने वडगी वडगी ने आपनी फुट पट्टी थी, आपने बेठा-बेठा मात्या करिये छे, और त्यारे मनें तमने ख मित्रो, आ लोकडाउन दर्म्यान अथवा तो आ महमारी दर्म्यान सर्जन नथी थयो नथी, हवे थशे उपन्चरूर जरूरे सर्जन तो ठटू जरूरे उखे, सर्जन ऐज छे, कि जे ठटू रहे छे सर्जन अटके तो तो कार चक्र अटक्या चेहू लागे सिद्नी मां उस्टेलिया मां वस्ता एक युवा नवलखथाकार अने तोखार लेखक पार्थ नाना वटी पोतानी केफियत आरीते रजू करेज एमने कयामत नामनी एक नवल लखी आदिवसो मां अने एक कोवीड नी सामेना जंग नी काहानी मूल तो चित्र लेखा मां एनी रंग कपट नामनी एक नवल चाले पड़ा कोवीड नी रामायन अने एना पगले थैला लोकडाउन ना महाभारतने कारणे चित्र लेखा नी प्रिंट कोपी बंद थाई जेम सुतार नूमन बावड़िये एम लेखक नूमन कादड़िये एना तो पार्थे बराबर जालवयो अने पार्थ नाणा वटी मूल इम्मिनोलोजी ना पोते अभ्यासू एमने भणतर पन करियो इम्मिनोलोजी मां अने भणावियो पन करू ए अनुभवेन एक भारे आवयो अने एना उपर थी एमने पोताना नूलेज ने अमल मां मुकी ने आजनी महामारी मां लगबग लड़ता एवा भारतिय विग्णानी नी अने लड़ी ने जीतता ए नवजवान नी एक कथा लखी जेनो नाम आप्यूं कया मत मानवीय संबंधो अने स्वभावनी आसपास रचायेलू थ्रीलर रखवानो जितलो रोमांज थयो एनाती वधारे क्यारेक प्राप्त करेलू ग्णान पन काम मां आवे छे ए अनुभव्यानो आनन वधारे थयो एम उपार्त आपनने कहे छे महामारी अने साहित्य अना आ काल मां मानव मुल्योंने उजागर करती कितले एक सुन्दर मजानी रचनाओ थाई छे अने थाई रही छे एमा बहुज बोलका अने प्रचलित एवा कवीश्री कृष्ण दवे एमने अर्थ्याविस्मी मार चे लोकडाउन मां एक सुन्दर मजानी रचना करी अने एमने फरियात करी के सांबल नारूज कोई न थी सांबल नारूज न थी कोई एक बाजू कोरोना एक बाजू बूख साली पाचल पड़ी छे हात धोई सांबल नारूज न थी कोई नानकणां पगलानी जीद तो जुओ क्या आखा हाईवे ने हांफ चली जाई छे पत्थर पर वाटेली लसन नी चट्णी मां वहेंची ने रोटलो खवाई छे गामणू तो आपी ने राजी थाई जाई अने शायर तेतो मानवता खोई सांबल नारूज न थी कोई कप्रा आठाणामा मालिक पणानो हजु तमने का लोब न थी चुटतो बापूनी आंगलिये वलगेली पगलीनो क्यारे विश्वास न थी तुटतो जाने कोई गोवाळे तरचोडी दीदी होई गायू भेसीने दोई दोई जाने कोई गोवाळे तरचोडी दीदी होई गायू भेसुने दोई दोई सांबल नारूज न थी कोई एक बाजू कोरोना एक बाजू भूक साली पाचल पड़ी चे आत धोई सांबल नारूज नती कोई कृष्ण दवे धारदार बाबतो लखवा टेवैल मानस जे अमर हैद्राबाद बेसी ने गुजरात ने गुजराती ने सतत जिवन्त श्वस्ता आपना प्रिय नवलकता कार वेने शंतानिये पोतानी डूपकी अखबारी कोलम मां पन पोतानो आकरोश कुद्रत सामेलों और व्यवस्ता सामेलों एवीरिते ठालव्यों एमने कयूं करेशूं ये लोको करेशूं ये लोको घर केटला माइल दूर छेते विचार्या विना लोगडावन नी शरुवाथ्थीज हजार उस्त्री पूरुसो माथेन खब्बे ठेला गासरा चोरा उपाडी पक पड़ा निकली पड़्याँ छे आ हिजरत नथी पन घर वापसी नो प्रहत नचे एनू एक कारण छे केवना मनमा एक कज सपनू हतूं तेव वनमा पोतानू घर जालवी राखवा मागता हता पोतानू घर जालवी राखवा मागवूं एक केव मोट्टू सपना चे विनेशे बहु दर्दीली रिते आवाद नी रजुवात करी चे विनोड गांधी निरिक्षकनी डिजिटल आवरुत्ती मा बाविसमी मेना रोज नहीं गावानू गीत लखे जे अने ए नहीं गावाना गीत मा काये जे अमें आवा दिवस नोता जोया आसू विनानी होई आखो ने आम अमें ध्रुसके ने ध्रुसके नोता रोया अमें आवा दिवस नोता जोया माडीनों हूप बर्यो हाथ नती अड़तो दिकराना शीर पर बिक्थी आवीते आबर्चेट होई मारा भई रहवानू दूर कोविड थी अमें संबंदो प्रेमना आए खोया अमें आवा दिवस नोता जोया आसू विनानी होई आखो ने आम अमें ध्रुसके ने ध्रुसके नोता रोया इश्वर पन दूर दूर रहे चे अमारा थी शोधिये तो क्याई नती मलतो बेगजनू बानू काढ़ी अमारा मा आजकाल ए नती मलतो अमें ए ना थी पन हाथ दोया आमें आवा दिवस नोता जोया विनोध गांधी नी आ दर्दिली रचना खरेकर आजे स्थिती एवी छे के सव साथे घरमा छे पन प्रत्येक व्यक्ती एक लो छे अन्यमों छे मारी पासे बांगला देश ना उमर अली नी एक रचना छे जनो अनुवाद महेश विश्वना थे कर्यों छे ए आवीज कोई वात रजू करे छे ते एकलो बेठो होतो गमगीन ठाके लो आसूती खरड़ायला चहरे मैं तेने पूछिऊं केम तेने शांती थी मारा सा में जोयूं अने मुंगो रहों मैं फरी तेने पूछिऊं केम फरी तेने शांती थी मारी आँखो मां जोयूं अने एक कशूं बोल्यो नहीं पचिते उठेओ आने तेनु मौन मुखी ने जतो रए हो। अपने धरेक अत्यारे एक बीजापासे आपनु मौन मुखी ने चालता जाईये छिये। मने एकसान नानक्डू विपूल परमार्नू एक मुख्टक छेव। वाक्सप युनिवर्सिती माथी मल्यू पन रुदैने स्पश्षि गयू। बटके भूखना तोडा, जीवन जेवी चीज पड़ी गई करता खाखा खोडा। बटके भूखना तोडा, जीवन जेवी चीज पड़ी गई करता खाखा खोडा। काल हताजे साथ अमारी हैयू मस्तक हाथ। काल हताजे साथ अमारी हैयू मस्तक हाथ। खपमा आव्या एज हवे शुँ भर्वी बीजे बात। सपना नूचे बचकू माथे, सपना नूचे बचकू माथे, ने हाथे शीशू भोडा, भटके भुखना तोडा, चो तरफ भटके भुखना तोडा। विनेश अंताणिये जे गध्यमा कायूं, ते भीपूल पर्मार आपनी समक्ष पध्यमा पेश करे छे। एक सुंदर मजानी वाद छे, क्या आब दूच जो अस्तित्व करी रहू होई, आब दूच जो प्रकृती करी रहू होई, तो ये शुँ छे। पन्प अंग्रिजीमा एक विकत्व माजेली अने एमनु गुजराती एतला माटे करी आपने त्यारे साहित्य अकेडेमिना गुजराती संवाठ मा छिए। अस्तित्व तमने परेशान नथी करतूं, अस्तित्व तमने दंड नथी आपतूं, अस्तित्व तमने आशिर्वाद नथी आपतूं, अस्तित्व तमने नियंत्रित पाण नथी करतूं, अस्तित्व तो तमे सर्जेला स्पंडनोनो मात्र प्रतिभाव आपे छे अस्तित्व मां तमे जे तर्तु मुको छो ते पडगानी जेम पाचू आपे छे तमे घोश छो तो अस्तित्व तमने प्रतिघोश आपे छे आवात वर्शों पहला पोतानी अनेक मारमिक कविताओमा आपना वरिष्ट कवी रमेश पारेके रजू करी रमेश पारेक नी आबदी रचना उपनू एक सुन्दर मजानू विशलेशन अमारा अमरेलीना योवान सिक्षक कवी प्रणव पंडियाए बहुज विगते करी आप्यों अने एमां एमने रमेश पारेक नी कुरुक्षित्र नामनी एक रचना अंगे बात करी एमनों विवेचन अथ्वा विशलेशन भाई प्रणव आशब्दों मा करेचे जिवननों कुरुक्षित्र जूदूं छे अहीं सामे कोई सेना देखाती नहीं अहीं शस्त्रोती प्राहार थता नती चिच्यारियों के रक्तपार थता नती अने छत्तां क्षने क्षान एवु लागे के आपने कर्ण छिये अने पईडूं खुपी गएउँ छे आपने भिश्म चिये अने तीरनी अनियारी पठारी मा सुता चिये आपने अभिमन्यू चिये के जनी आसपास प्रपंचना चक्रव्यू रचाया करेचे लागे चे के आम उजरडोई नती थयो अने आम आपने सव लोई जान थई गया चिये अने लडवानू चे कोनी सामे सामे मेदान थो खाली चे अने चता लडवानू चे एनो और तेम के जिवन भर आखाली पानी सामे लड़ता आव्या चिये एनो आजे रफरी एक वार रियल सर करवानू चे रमेशनी एक सुन्दर मजानी रचना हस्ता यन एमा रपा कहये छे हाथ सुमसान बनी मेज पर पड़ेला छे असंख्य जांजवाना स्पर्षवाती मेला छे आपड़ी हालत तत्या रेवी छे वारम वारहत दो मोड़ा उपर एक मास्क बांदो काण के तमरो दंबी चेरो देखाया वे छे तमरा हाथ मेला छे हाथ सुमसान बनी मेज पर पड़ेला छे असंख्य जांजवाना स्पर्षवाती मेला छे आमारा हाथ ने हमनाज गिरफतार करो के तेने तोपना मो जीवता करेला छे प्रकृती साथे आपड़े जे दूर वेहवार करेो छे येनो प्रती घोश अत्यारे आपणने मली रयो छे उमारी वातननों समापन करूं और एक सुन्दर मजानी रचना आपनी सामे पेश करी और विदाएलों थोड़ो समय छे तेने ध्यानमा लईने हुँ बे नाना टुकड़ा और एक रचना रजूकरी ने समापन तरप जाओं आदिवसो मां आपने नकर कविताओं मली और एक सुन्दर मजाना कर्द्योपन बढ़्या आपना पौज मांजेला कवी विवेचक और साहित्य ग्ना मनिला लह पटेले एक सुन्दर मजानी वात हमना रजूकरी स्पर्षती सुखनी समझन आपता गड़े वडगीने वहल करता एक बिजाने मडीने मलकाई छलकाई जता मारा हाहत हवे मारा न थी रहा बात भरीने भेटवानू ए भूली गया छै जै क्योभी बहरी भोबली कता चैई हाथ ना होबानी कोई नाई हाथ हवे कोई ना हाथ मा नथी रहा बहुत सुन्दर अंट एमने आपयो छे सुक्की शेरडीना साथा जेवा हाथ आ हाथ हवे मारा हाथ मा नथी रहा हाथ हवे हाथ ज नथी रहा हाथ पोतेज पोताना नथी रहा अपने ये सवनी साथे अत्यारे संववाज मा जोड़ायला छे एतुशार शुकला अच्छन्दस रचनाओनी अंदर जे माहीर छे एमने आ लोगडाउन कुल्या अवस्थानी एक सुन्दर वात करी आजे बहार पगमुक्यो आजे बहार पगमुक्यो गरमा थी बहार आवे बे मैना थाया फण आवधेली दाड़ी एतो सप्ना मनवधे तो पची बदलाये उशूं पर खास कशूं न बदलायानू एतलू दूख केम नथी मने तो गम्यू बदू एनू एज लागे छे आपने ज एडिट करी ले शूं पेला बे महिना मानू सभाव छे एडिट करी लेवानू अने एक छेली सुंदर रचना पंचम शुक्लाये एमने शिर्षक आपियो अप्प दीपो भवा बुद्धिनी एक सुंदर्मजाने दार्षनिक वार दार्षन सुत्र बगडा पाचल मिंडा तेर जगडू शाय तानी भेर बाजी खाजा ठके शेर बदू ज मर्शे बेठा गेर अपड़ी आलते वी आती बदू गरे बेठा मोले खटम थशे परदेशी केर डौन की होतिये नी समशेर आफतमा अउसरने देख सपना नी गूती ले सेर आत्म निर्बर थैने बेस आफ़तम आउसर ने देख सपनानी गूथी ले सेर आत्म निर्बरत हैने बेस इश्वर अल्ला कर से खेर अपने पन प्रार्थना करिए कि जड़प्ती समक्र विश्वनों इश्वर ने अल्ला खेर करे आपने सव बाहर निकड़ी ने लेर करिए नमस्कार कृष्णा जी आपका आवार तुशार भाई और भरत का अनुग्रह आप सबको नमस्कार लोकाह समस्ताह सुखिनो भवन्तो गए है तुही किनारा रूंडता है तो किसका सहारा रूंडता है तो किसका सहारा